जैहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2015 में एक हॉरर फिल्म मक के बारे में ये कहानी है कुछ दोस्तों की जो की एक जंगल में फस जाते हैं क्योंकि वो उस जंगल में ट्रिब मनाने के लिए आये थे लेकिन उनकी बोट का आक्सिडेंट हो गया था जिसके वैसे वो सभी अलग-अलग हो गए थे और उन लोगो को बहुत जाधा ठंड लग रही थी हम इक लड़की को देख पाते हैं जो की बहुत जाधा ठंड से ठिटूर रही थी और वो भागते हुए एक मेस फार्म में आती है जहां उसे अपने दोस्त नजर नहीं आते तब यह के करके उसके दोस्त वहाँ पे आने लगते हैं उसके बद उनकी एक और दोस्त वहाँ पर आ जाती है और वो पांचों मिलके जब आगे बढ़ते हैं तो उन्हें अपने सामने एक घर नजर आता है जिसे देखकर वो खुश हुजाते हैं और उन्हें लगता है कि शायद वहाँ पे उन्हें कुछ मदद मिलेगी वो पांचों उसके तरफ आगे बढ़ने लगते हैं और हमें पता चलता है कि उनकी एक दोस्त भी गायब है जो ही जंगल में भटक गई है और उन्हें नहीं पता कि आखिर वो कहां चली गई वो सभी जो उस घर के पास पहुंचते हैं तो वो आवाज लगाते हैं लेकिन कोई भी उनका उत्तर नहीं देता ये देखकर वो सभी उस घर के अंदर दाखिल हो जाते हैं और हम जॉन को देखते हैं जिसके पेट से खून निकले ही जा रहा था क्योंकि एक लगड़ी उसके पेट के आर पार हो गई थी वो अपने दोस्तों से कहता है कि उसे लगता है कि शायद वो जिन्दा नहीं बचेगा जिसके उसी गर्फरेंड उससे कहती है कि वो अपना ख्याल रखे और उसके बाद चार्ली वहां से चला जाता है मदद लेने के लिए वे जाल केशन में लड़की वो वाइन मिलती है जिससे देखकर वो खुश हो जाती है और वो उसे जान के बास लेकर जाती है और वो दोन जान चार्ली की गर्फरेंड से कहता है कि वो बेस्मेंट की ओड़ जाए ताकि वो वहां पे कोई चागो डूंड सके अपनी प्रोटेक्शन के लिए जो लड़की वहां पे बेस्मेंट के दरवाजा खोलती है तो हम उसके सामने गंजबंदे को देख पाते हैं जो कि उसे चुप जाता है और लड़की जब नीचे जाती है तो वहां पे उसे देख लेती है जिससे वो बहुत जादा डर जाती है इधर चार्ली भागते हुए टाउन में पहुंचता है जहां पे उसे एक बाहर नज़र आता है उसके बाहर से दो लड़किया निकल रही होती है तो वो उनसे मदद मांगने की कोशिश करता है जो कि उसकी मदद करने से इंकार कर देती है उसके बाद चार्ली बार के अंदर जाता है और वाश रूम में जाके वो अपने आपको साफ करता है उसके बाद वो काउंटर पे जाता है और अपनी जेब में देखता है कि कुछी पै करना है इस उनके वो लड़की मान जाती है और वो उसे ड्रिंक पिलाता है उसके बाद वो लड़की उसे अपना फोन दे देती है और उससे कहती है कि वो इस फोन को चुरा के बिल्कुल ना भागे तो कि उसका जो पती है वो यहां का गुंडा है जो कि उसे बुरी तरह पीट हाथ में एक leap होती है और्वो बहुत जादा खतरनाक दिख भा हो बंदन ऊसके पेट पेड़े देता है जिस से उसकी अतड़ियां बाहर आ जाती है और उसके और लड़की की वहीं पर मोथ हो जाστी है। और ट्रायड अपने घर के पास बार में होता है जहां वो अपनी दोस्ट चांदी के साथ आया था और उसे वहाँ पे एक नई लड़की भी मिली थी जो कि उसे काफी जादा पसंद आ रही थी ट्रायड जब उसका फोन उठाता है तो वो उससे पूछता है कि उसे क्या हुआ ह कि अपने दोस्टों के साथ एक जगह पे फस गया है और उसे वहाँ पर आना होगा उनलोगों को हॉस्पिटल तक पहुचाने के लिए जिस उनके ट्रायड उससे कहता है कि वो वहाँ पे नहीं आया तो उनका एक धोस्ट मारा जाएगा जिस उनके वो काफी घप्रा जाता ह और उसके मदद करने के लिए तैयार हो जाता है वो चांदी को सारी बात बताता है और उससे कहता है कि उन्हें यहां से अपने भाई के पास जाना होगा ताकि वो उसके दोस्तों की जान बचा सकें उसके बाद वो वहां से उठता है और अपनी दोस्ट चांदी और उस लड़ी के साथ वहाँ पे जाने लगता है बार्टेंडर उसे पूछता है कि आखिर वो कहाँ पे जा रहा है तो वो बार्टेंडर को उस टाउन का नाम बताता है इस उनके बार्टेंडर काफी घवरा जाता है और उससे कहता है कि उसे वहाँ रात को हर्गिज नहीं जाना चाहिए वहाँ पर बहुती अजीब घटनाए होती है और उसके लिए वहाँ पर सेफ नहीं है उससे कहता है कि उसका भाई वहाँ पर फसा हुआ है और वहाँ पर उसे छुडाने के लिए जा रहा है उसके बाद तीनों अपने आखरी शॉर्ट्स लेते हैं और वहां से चले जाते हैं इधर बेस्मेंट में चार्ली की गर्ल्फरेंट को दो क्रीपी बंदे घेर लेते हैं और वो उसे पकड़ के निवस्तर कर देते हैं और उसे बुरी तरह पीटने लगते हैं चार्ली अपने इसे मदद मागने के बाद वहां से भागने लगता है ताकि वो अपने दोस्तों के पास पहुंच सके रास्ते में उसे गर में एक लड़की नजार आती है जो इक अपड़े बदल रही थी और उसे देखकर उसे लगता है कि शायद उसे मदद मागनी चाहिए लेकिन चार्ली इपने आपको रोकता है और वहां से चला जाता है और हम देख पाते हैं कि एक क्रीपी बंदा उस घर में घुसाता है जो कि उस लड़की को जान से मार डालता है इधर ट्रायट अपनी धोनों दोस्तों के साथ अपनी कार में वहां पे जाने के लिए निकल जाता है इधर ओ आजे भागता हुआ एक ग्रेवियार्ड में पहुंचता है जहां पर वो मियां को भागता हुआ देखता है और उसके पीछे वो क्रीवी बंदे भाग रहे थे ये देखकर छुप जाता है और उसे लगता है कि शायद यहां पर कोई करड़ पड़ है मतुरन बात के उस घर की ओड़ जाता है लेकिन जैसे ही वो वहाँ पे कदम रखता है वो ये शाल क्रीपी बंदा उसकी गर्ल्फरेंड वो खिटकी के रास्ते बाहर फैकता है ज़िए देखकर चार्ली घबरा जाता है और उसे समझ में नहीं आता कि ये कैसे हो गया उसकी गर्फरेंड रेंग के व होती सदमा लगता है और वो बदले की आग में तड़पने लगता है जब वो अंदर जाता है तो देखता है कि चारो तरफ खून ही खून है और ये देखकर उसे बहुत जादा गुस्सा आता है क्योंकि वो अपनी गर्फरेंड की कातल से बदला लेना चाहता था तब ही चा अंसान जगे पर पहुँच जाती है जहाँ पर उसे एक घर नजर आता है जिसके अंदर जाके वो छुप जाती है उसे लगता है कि वहाँ पर वो सेफ रहे कि इसलिए वो बैट पर जाके बैट जाती है लेकिन तभी उसे बाहर से उन क्रीपी बंदों के चिलाने की आवाज जाने लगती है जिससे उसे पता चलता है कि वो यहाँ पर भी सेफ नहीं है उसके बाद मिया वहाँ से बाहर निकलने का फैसला करती है वो दर्वाजा खूल के वहाँ से चोई शुप पर भागने की कोशिश करती है लेकिन तभी वहाँ पर एक बंदा आ जाता है जो कि उस पर पानी गरने लगता है जिससे वो अपने शरीर पे गिरे हुए खून को साफ कर लेती है तो अपने दोनों दोस्तों के साथ टाउन में पहुंचता है तो अपनी गाड़ी के आगे वो उन्हीं करीपी बंदों को देखता है जो कि उसकी गाड़ी के सामने खड़े हो गए थे ट्राइड अपने दोस्तों से पूछता है कि आगर ये कैसे लोग हैं जो कि एकी तरह दिख रहे हैं तो चांदी उससे कहती है कि उसे ये लोग काफी साथ आजीब लग रहे हैं तो उन्हें इनके रास्ते में नहीं आना चाहिए और यहां से चल देना चाहिए ट्राइड उ जिससे उसकी जो दोस्ती वो कुचल जाती है और उसकी दोस्ती वहीं पर मौत हो जाती है बागी क्रीपी बंदे वहाँ से भाग जाते हैं और ट्राइड और चांदी बचे हुए थे ट्राइड ये देखकर है और सोचता है कि आखिर उन लोगों ने गाड़ी कैसे पलट दी चांदी उससे कहती है कि अब वो लोग यहां पर फस गए हैं और उन्हें जल्दी से उसके भाई को ढूड़ना पड़ेगा और यहां से बाहर निकलना पड़ेगा ट्राइड उसकी बात मानता है और वहां से आगे जाने लगता है इधर हम उस बंदे को देख पाते हैं जिस बहुत जल्द शादी करने वाला था इस उनके वो उससे कहता है कि अब जो हो गया सो हो गया लेकिन अब उन्हें अपनी जान बचानी है और तुरंत यहां से बाहर निकलना है वन्ना वो लोग उन्हीं भी जान से मार डालेंगे उसके बार ट्राइड चार्ली से कहता है कि व अंदर जा रहा है कुछ औजार ढूंडने के लिए जिससे वो खुद को प्रोटेक्ट कर सके और उन बंदों को जान से मार सकें वो तीनों मिलके अंदर जाते हैं और तभी मिया भी वहाँ पर आ जाती है जिससे देखकर चार्ली खुश हो जाता है क्योंकि वो बिल्कुल सह मिया उन्हें बताती है कि उसने भी एक बंदे को जान से मार डाला है और यह सब उसने प्रोटेक्शन के लिए किया तभी वहाँ पर ग्रुप उन पे हमला कर देता है और वो सभी दर्वाजे को बंद करने की कोशिश करते हैं लेलिक बंदा दर्वाजा खुल के अंदर आ ज मुझता है चांदी को समालने के लिए लेगिनों बंदे उसे गलें फंदा डालते हैं और उसे नीचे गिरा देते हैं ट्रैट देखता है कि उन लोगों ने उसे घेर लिया है लेगिन वो हार नहीं मानता और उन लोगों से लड़ने लगता है उसे इतना जाता गुस्ता आ है और वो एक एक करके उन बंदों को जान से मार डालता है उसके बाद वो एक बंदे को जला देता है जिससे उसकी भी मृत्यू हो जाती है और फिर वो हत्यार लेकर अपने भाई के पास जाता है और उसे कहता है कि इन लोगों से बचने का सिर्फ एक ही रास्ता है उन्हें लोगो अब जान से मारना होगा उसके बाद वो तीनों वहाँ से भागने लगते हैं ताकि वो लोग अपनी जान बचा सके और वो बंदे उनका पीछा करने आते हैं तो वो एक एक करके उन्हें भी जान से मारते हैं वहीं पचांदी ट्रायट को अपने दिल की बात बताती है वो उसे कहती है कि वो उसकी best friend है लेकिन मन ही मन वो उसे पसंद भी करती है। यसे उनके ट्रायट खुश हो जाता है और वो उसे कहता है कि वो भी उसे पसंद करता है। जब नदी किनारे पहुशते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पे और बंदे आ गए हैं जो कि उसे कजन को खीच के अपने साथ ले जाते हैं। और इनके ऊपर कुछ जिमॉनिक साइन्स बने हुए होते हैं। लेकिन वो अपने भाई की जान बचाने में काम्याब नहीं हो पाया। दोस्तो मुझे लगता है कि शायर चांदी और ट्राइड भी मारे ही जाएंगे। यह बंदे जितना मर रहे थे उतनी जादा संख्या में आ रहे थे। और नजाने उस टाउन में और कितने कल्ट मेंबर्स हैं। यह इस फिल्म में नहीं दिखाया गया है। तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो। आप कोई वीडियो कैसी लगी आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल पे नहीं हैं तो यह सबस्क्राइब करें और बेल आइक उन दबाएं नोटिफिकेशन के लिए। और दोस्तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद।